So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे REC Ltd की। सो REC Ltd की अगर बात कर ले तो स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिल जाती है। स्टॉक यहाँ पर आज गिरता हुआ नजर आया है, बट जल्दी स्टॉक में गिरावट खत्म होने वाली है क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं। उन लेवल्स को देखकर लग रहा है कि स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ले रहा है और यहाँ से एक जंप लगा सकता है। तो वीडियो को एंड तक देखना, REC के डिविडेंड क्या हमें मिल सकता है उसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं और एक बोनस और स्प्लिट शेयर को भी हम देखेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो यहाँ पर आप देख सकते हो REC Ltd आज हमें 132 रुपीज़ के लेवल पे क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। 1.60 रुपीज़ के अराउंड तक की गिरावट देखने को मिल जाती है 1.20% के बेसिस पे। और वही अगर आप देखोगे तो स्टॉक 5 डेज़ में भी काफ़ी हद तक गिर चुका है। 5.90 रुपीज़ के अराउंड तक की गिरावट नज़र आ रही है 4.28% के बेसिस पे। और वही आप देखोगे तो स्टॉक में जब मैं यहाँ पर ट्रेड लाइन बनाता हूँ तो आप वेट कर सकते हो एक ब्रेकआउट का, और यहाँ पर बन रहा है एक सपोर्ट लेवल। तो आगे मैं और क्लियर ढंग से बताने वाला हूँ। यहाँ पर आप देखोगे तो 1 मंथ की बात कर लें तो 7.95 रुपीज़ तक की यहाँ पर एक बढ़त देखने को मिल जाती है 6.41% के बेसिस पे। और वही अब बात कर ले तो 6 महीने में भी ये शेयर ने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। 32.35 रुपीज़ तक की एक ग्रोथ हमें देखने को मिलता मिल जाती है और साथ ही यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट भी हमें देखने को मिलता है। और वही आप देखोगे तो स्टॉक में यहाँ पर एक सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और इस ब्रेकआउट के साथ ही ये शेयर अच्छे रिटर्न्स हमें आगे दे सकता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट वॉल्यूम्स लेवल जो है। यहाँ पर आप देखोगे तो 64 लाख के अराउंड तक की डिलीवरी स्टॉक में उठाई गई है। एस्टरडे की भी बात कर ले तो 86 लाख के अराउंड तक की डिलीवरी शेयर में उठाई गई है। 45 लाख के अराउंड तक का यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाता है। वही आगे बढ़े तो वॉल्यूम भी देख सकते हो यहाँ पर 86 6% के अराउंड तक की यहाँ पर लोग हैं बाय करने के लिए कह रहे हैं 86% लोग, जो काफ़ी अच्छे लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। और 14% लोग हैं जो यहाँ पर स्टॉक में सेल करने के लिए भी कह रहे हैं। तो 86% लोग यहाँ पर पॉजिटिव हैं, ये चीज़ हमें देखने को मिल जाती है। और वही बात कर ले तो स्टॉक में आप देखोगे तो एक rising wedge type channel create हो रहा है। यहाँ पर शेयर में हमें एक रिजेक्शंस भी देखने को मिल रहे हैं, स्टॉक में एक ब्रेक सपोर्ट्स भी देखने को मिल रहे हैं। और वही बात कर ले तो स्टॉक आप देखोगे तो यहाँ से एक फॉल आया था। ये चीज़ हमने पहले ही क्लियर कर दी थी कि स्टॉक में एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिलने वाली है और एक गिरावट हमें देखने को मिली भी। और यहाँ पर एक चीज़ मैंने कही थी कि एक गैप अप यहाँ पर हुआ है तो उस गैप को फिल करने की कोशिश करेगा और सपोर्ट ले सकता है इस लेवल पे। यहाँ पर इसने सपोर्ट भी लिया, सपोर्ट लेके अच्छे रिटर्न्स इसने दिए, बट सडनली साइडवेज रहा, फिर एक अच्छा हाई लगा, फिर यहाँ से एक फॉल आया, क्योंकि मार्केट भी कहीं ना कहीं यहाँ पर आप देखोगे तो वीक नज़र आ रहा था। तो इस पैटर्न में आपको गिरावट देखने को मिलेगी, बट यही पैटर्न में एक अच्छा पैटर्न छुपा हुआ है जो बिल्कुल यहाँ पर हमें बुलिश बना देता है REC में।
यहाँ पर आप ये लेवल देख सकते हो। इस लेवल को ध्यान से देखोगे तो शेयर में 114 रुपीज़ के लेवल से एक बड़ा फॉल देखने को मिलता है। पहले तो स्टॉक ने यहाँ से आप देखोगे तो कई बार रिजेक्शंस फेस किए हैं। 138 के लेवल से यहाँ पर हमें एक अच्छा ब्रेकआउट भी मिला था। इस ब्रेकआउट के बाद इस शेयर ने एक अच्छी रैली भी ऊपर की ओर तक की बताई, 140, 141 रुपीज़ के अराउंड ये शेयर गया। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे 140 रुपीज़ के लेवल से स्टॉक में एक फॉल देखने को मिला और यहाँ पे स्टॉक ने इस रेंज को भी ब्रेक करना स्टार्ट किया। यहाँ पर मल्टीपल टाइम्स इसने सपोर्ट्स लिए थे। यहाँ पर आप देखोगे 136 के लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया था, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया था, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया था। मल्टीपल टाइम्स इसने इस पर्टिकुलर रेंज को टेस्ट किया। फिर उसके बाद 140 के लेवल से यहाँ पर एक फॉल देखने को मिला और यहाँ पर मिला एक ब्रेकडाउन। ब्रेकडाउन के आते ही स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आ गई और 132 के लेवल से इसने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे, फिर यहाँ से आप देख सकते हो अगेन एक रिजेक्शन, फिर नीचे की ओर एक सपोर्ट लेने आ रहा है। तो एक पैटर्न क्रिएट हो गया है, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न भी कह सकते हो, फॉलिंग वेज टाइप में। यहाँ पर आप देखोगे तो स्टॉक में एक सपोर्ट आप देख सकते हो, यहाँ पर है, यहाँ पर आप सपोर्ट देख सकते हो और यहाँ पर भी आप सपोर्ट देख सकते हो। और यहीं पर देखोगे तो रिजेक्शंस भी हैं। तो नीचे से जो ये लेवल है, यहाँ से ऊपर की ओर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर की ओर गया, फिर नीचे आया और यहाँ से सपोर्ट लेके अगेन ऊपर की ओर जा रहा है। और यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिल गया तो ब्रेकआउट के बाद ये शेयर सीधा तगड़े हाइस लगा सकता है और 140 रुपीज़ तक की जो ये रेंज है इजी तरीके से, जो ये टारगेट है वो इजी तरीके से अचीव हो सकता है। तो कल के लिए तो आप बिल्कुल इसमें पॉजिटिव रहो। अगर ये थर्ड 133 का लेवल ब्रेक कर देता है तो ब्रेक अगर हो गया तो एक सौ चालीस रुपये का जो टारगेट है वो ईजी यहाँ पर अचीव होने वाला है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम पर भी आप देखोगे तो पहले यहाँ पर एक rising wedge type channel create हुआ, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने सस्टेन किया, एक अच्छा हाई लगाया। वहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न, एक पॉलन फ्लैग टाइप पैटर्न भी आप इसे कह सकते हो। स्टॉक ऊपर गया, एक बिल्कुल पैटर्न क्रिएट हुआ, ब्रेकआउट अगर मिला तो शेयर 140 तक इजी तरीके से जा सकता है। तो एक अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है, तो बिल्कुल आप यहाँ पर पॉजिटिव रह सकते हो। बात कर लेते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पर क्या देखने को मिल जाता है। तो डे वन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है और यहाँ पर सपोर्ट है, ठीक है। और वही अगर आप देखोगे तो यहाँ से स्टॉक में एक रिजेक्शंस भी हमें देखने को मिल रहे हैं और बिल्कुल रिजेक्शंस के साथ साथ स्टॉक में आप देखोगे तो एक ब्रेकआउट यहाँ पर हमें मिला था। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने एक अच्छी रैली बताई और हो सकता है सपोर्ट ले लें या फिर यही से एक रिवर्सल आ जाए।
हमने पहले ही आपको अवेयर कर दिया था, अलर्ट कर दिया था कि इन लेवल से रिजेक्शंस मिले हैं, इस लेवल से ब्रेकआउट मिला है तो यहाँ पर सपोर्ट भी लेगा और सपोर्ट लेके अच्छे रिटर्न्स भी ये शेयर दे सकता है। वही आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप देखोगे वन वीक के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में एक falling wedge type pattern create हुआ, ब्रेकआउट यहाँ पर मिला, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक सस्टेन किया, फिर एक ब्रेकआउट के बाद अच्छा जंप, फिर साइडवेज चला, फिर एक अच्छा जंप देखा देखने को हमें मिल रहा है। तो एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि कहीं ना कहीं स्टॉक यहाँ पर भी ये सपोर्ट ले सकता है, इस रेंज पे भी यहाँ पर सपोर्ट मिल सकता है। आप देख सकते हो एक head and shoulder type pattern create हो रहा है, इन्वर्टेड, यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर तक के जंप लगा सकता है। और बड़े टाइम फ्रेम पर भी वही देखने को मिल रहा है, अपसाइड डाउन मोमेंटम है, ब्रेकआउट के बाद शेयर सस्टेन किया और ऊपर की ओर जा रहा है। तो बिल्कुल आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। आने वाले टाइम में 150 से लेके 170, 60, 160 तक के टारगेट भी इजी तरीके से अचीव हो सकते हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बढ़ते आगे, जैसे मैंने बताया कि क्या हमें REC में डिविडेंड मिलेगा, तो हाँ, इसका आंसर है बिल्कुल मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स इसमें अनाउंस हो सकते हैं। और 2022 की बात कर लें तो यहाँ पर इसने जुलाई के महीने में डिविडेंड दिया था, और वही अगर देखें 2023 में फरवरी में डिविडेंड दे चुका है। तो अब अगर देखा जाएगा तो मई के मंथ में या फिर जून के मंथ में हमें डिविडेंड यहाँ पर क्वार्टरली जो रिजल्ट्स हैं उनका अनाउंसमेंट होने के साथ साथ यहाँ पर डिविडेंड भी मिल सकता है, और जुलाई के मंथ के अराउंड हमें डिविडेंड का अनाउंसमेंट यहाँ पर होता हुआ भी दिखाई देगा। अब बात कर लेते हैं कैसे शेयर की जो स्प्लिट हो, हो रहा है और कैसे शेयर की बात करेंगे जो बोनस दे रहा है। जो पहला शेयर है विशाखा इंडस्ट्रीज लिमिटेड है। यहाँ पर आप देख सो देख सकते हो four hundred and forty point eighty five rupees तक की यहाँ पर आपको क्लोजिंग देखने को मिल जाएगी। और स्प्लिट हो रहा है share ten H two two में, यानी अगर आपके पास कंपनी के दो शेयर है तो दस शेयर में यहाँ पर टूटने वाले हैं। पंद्रह मई दो हज़ार तेईस से पहले बाय करने वाले कर सक करोगे तो आपको बिल्कुल इसका बेनिफिट मिलेगा। फिर आ जाता है हार्डवेयर इंडिया लिमिटेड, यहाँ पर three hundred and seventy one rupees का शेयर है और यहाँ पर हो रहा है bonus one S two three में। और यहाँ पर आप देखोगे तो पाँच जून दो हज़ार तेईस से पहले बाय करते हो, इसकी एक्स बोनस डेट हमें ये देखने को मिल रही है। तो बिल्कुल बोनस और स्प्लिट शेयर के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं और साथ ही रैक की भी हमने बात कर ली है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.